ज्योति वाधवा का प्रश्न है, गुरुजी मेरा रिश्ता कब ठीक होंगे, कब ठीक होंगे? ज्योति, जब हम जो व्यक्ति जो है जैसे जैसे हम अपने आप को जानना शुरू करते हैं, फिर हमारे ना प्रश्न भी जो हैं ठीक हो जाते हैं। अभी हमारे प्रश्न भी गलत हैं क्योंकि हम गलत हैं। तुम्हारा प्रश्न है कि मेरे रिश्ते कब ठीक होंगे। तो जैसे कि हम बाहर से कहीं ना कहीं एक एक्सपेक्टेशन लगाते हैं कि बाहर से चीज़ें कब ठीक होंगी हमारे लिए, बाहर जो है अवस्थाएँ जो है कब पॉजिटिव हो जाएंगी। यहाँ पे ये समझने की बात है ज्योति कि अगर बाहर जो है एक दुख का जो है अनुभव हो रहा है, वो दुख का अनुभव सिर्फ यही बता रहा है कि हमारे भीतर जो है हमारी, हमारा जो केमिकल कॉम्पोजिशन है हमारे भीतर, हमारे भीतर जो एक, जो एक मनोअवस्था है, वो उसके अंदर कुछ कमी है जिसके कारण जो है हमें दुख का अनुभव हो रहा है। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि जितना आप अपने आप को जानोगे, ये समझोगे कि आप ये रियलाइज़ करोगे कि आज और इस क्षण अगर आपके जीवन में दुख है या सुख है तो वो सिंपली आपके कारण है, कोई दूसरा इसके लिए जिम्मेवार नहीं है। जिसका ये अर्थ हुआ कि फिर आपको कोई भी, आपके बाहर कोई भी रिश्ता है, फिर वो चाहे पॉजिटिव है चाहे वो नेगेटिव है, वो कहीं ना कहीं आपका ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपकी स्टेट क्या है। तो अगर बाहर कले है, बाहर प्रॉब्लम्स हैं, बाहर इश्यूज हैं, तो वो कहीं ना कहीं जब आप अपने, अपना आप जब रिसर्च करोगे, जब अपने आप को देखोगे तो जानोगे कि वो आपके कारण है। इसलिए दूस-, अभी नज़र है कि दूसरे की वजह से है, अभी नज़र है कि आपने, आप अभी जो है एक ब्लेम आप दूसरे को करते हो कि दूसरे, दूसरे की वजह से जो है मेरे जीवन में दुख है। लेकिन जिस दिन आपके जीवन में सुख पैदा होना शुरू हो जाएगा, उस दिन जो है आप बाहर की एक्सपेक्टेशन नहीं रखोगे। आप देखोगे बाहर चीज़ें जो है अपने आप ठीक होने लग जाएंगी। भगवान बुद्ध कहते हैं कि तुम जो है मुझे नरक नहीं भेज सकते, तुम चाह के भी जो है मुझे नरक नहीं भेज सकते, क्योंकि मैं अपना सुख जो है अपने भीतर रखता हूँ। तो अगर तुम मुझे नरक भी भेज दोगे तो मैं वहाँ अपना जो है सुख जो है मैं आप वहाँ पे अपना बना लूंगा, मैं अपनी सुख अवस्था में जो है वहाँ पे भी सुखी हो जाऊंगा।
तो ज्योति, जिस दिन तुम अपने भीतर के उस आनंद के साथ जुड़ती हो, उस भीतर के जिसको हम कहें एक सुख की जो एक अवस्था को जानती हो, तो उस दिन फिर जो है बाहर ये नहीं पूछोगी रिश्ते कब ठीक होंगे। फिर रिश्ते तुम देखोगे कि जैसे रिश्ते होने चाहिए वैसे ही हैं, क्योंकि हमारे देखे लाइफ जो है, हम कोशिश करते हैं, ज़्यादातर जो बाहर जो संसार में जो व्यक्ति है वो कोशिश करता है कि बाहर संसार में कुछ ठीक कर ले ताकि उसको खुद को अच्छा लगे, और वो पूरी ज़िंदगी यही करता है कि बाहर चीज़ें ठीक करने में लगा रहता है, जो कि कभी भी नहीं होती। लेकिन अगर आपने अपने आप को ठीक कर लिया, अगर आपने अपने आप के ऊपर काम कर लिया, आपने जो है वो सुख की अवस्था को पा लिया, तो बाहर की परिस्थिति भी बदलते हुए ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। बाहर के रिश्ते भी जो है पॉजिटिव हो, होने में टाइम नहीं लगेगा। बाहर की जो इश्यूज हैं उसको सॉल्व होने में टाइम नहीं लगेगा। तो इस चीज़ को समझो, अपनी ऊर्जा को बाहर से जो है भीतर की ओर मोड़ो।